Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So West Bengal SET Paper 1 preparation में आज हम डिस्कस करेंगे रिसर्च एथिक्स, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग टॉपिक है। इससे रिलेटेड जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं और एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं वो सभी आज के सेशन में हम कवर करेंगे। साथ ही हर एक क्वेश्चन के मैं आपको डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन भी बताऊंगी ताकि आपके कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर हो जाएं।
आगे बढ़ने से पहले आपको बता देना चाहती हूँ कि एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए पेपर 1 प्रिपरेशन पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। इसमें आप आसानी से 75 प्लस स्कोर कर सकते हो अगर आप एक स्मार्ट प्रिपरेशन को फॉलो करते हो। एंड इसके लिए कंप्लीट कोर्स हमने लॉन्च किया है जो कि एग्जामिनेशन के डिफिकल्टी लेवल और लेटेस्ट पैटर्न को ध्यान में रखते हुए ही बनाया गया है। इसमें हम कंप्लीट पेपर 1 के Full Syllabus Video Lectures आपको देते हैं, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में, रियल लाइफ एग्जाम्पल्स के साथ, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वे में यहाँ पर आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर करवाने की मैं श्योरिटी देती हूँ। साथ ही Full Syllabus नोट्स आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मिलेंगे जिसको आसानी से अपने मोबाइल फोन में भी डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हो। Full Syllabus मॉक टेस्ट में आपको 60 से भी ज्यादा मॉक टेस्ट मिलेंगे दोनों लैंग्वेजेस में एंड इसमें से as it is questions exam में आते हैं। एंड ये मॉक टेस्ट अगर आप लोग अटेम्प्ट कर लेते हो तो डेफिनेटली आप लोग एग्जामिनेशन में अच्छा स्कोर कर सकते हो। एंड साथ ही 2000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक में आपको मिलते हैं previous year questions, most repeated questions and most expected questions. तो हर एक क्वेश्चन के सॉल्यूशन के साथ आपको डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी दी जाएगी ताकि रिवीजन के दौरान भी आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएं। ये सभी क्वेश्चंस रिवीजन में आपको बहुत हेल्प करते हैं। सो गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आज ही इस कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस देनी है, 2000 रुपए। एग्जाम तक ये फीस वैलिड रहेगी, ये कोर्स वैलिड रहेगा। एंड इसके फ्री वीडियोस के एक्सेस के लिए ग्लोबल ऑनलाइन ऐप को जरूर डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर जाकर सर्च बार में आपको कोर्स का नाम लिखना है। कोर्स के ओवरव्यू के बाद कंटेंट पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हो सिलेबस मिल जाएगा, सेपरेटली मेरे फोल्डर्स मिल जाएंगे एंड यहाँ पर यूनिट वाइज फोल्डर्स हैं जहां पर आपको theory lectures, MCQ lectures, mock test और नोट्स भी मिल जाते हैं। ये एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स है, डेफिनेटली 6 महीने के अंदर अंदर आपको एग्जाम को क्वालिफाई करने में यही कोर्स मदद करेगा। सो गिवन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आप इस कोर्स की पूरी जानकारी जरूर ले सकते हो।
तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, from the point of view of research ethics which of the following is least vulnerable in research. ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पे जो हमारा टॉपिक है वो है रिसर्च एथिक्स। तो आप लोगों को इसका मीनिंग पता होना चाहिए। ठीक है, सो एथिक्स का मतलब होता है नैतिकता, यानी कि अगर हम लोग कोई भी काम करते हैं तो उसके कुछ नैतिक रूल्स होते हैं। ठीक है, कुछ रूल्स होते हैं, कुछ रेगुलेशंस होती हैं। तो रिसर्च जो प्रोसेस है कंप्लीट, उसको जो हम कंप्लीट करते हैं तो उसमें भी कुछ रूल्स होते हैं, कुछ नैतिकताएं होती है। ठीक है, तो यहाँ पे बोला गया है कि रिसर्च एथिक्स से रिलेटेड कौन सा पॉइंट है जो कि लीस्ट वनरेबल है। तो पहला ऑप्शन है problem formulation and identifying the variables involve, यानी कि जो भी प्रॉब्लम है, जो भी हमारी रिसर्च की प्रॉब्लम है उसको फॉर्मुलेट करना, उसको अच्छे से ढूंढना, ठीक है, एंड उसमें जो भी वेरिएबल्स इन्वॉल्व हैं उनको आइडेंटिफाई करना।
दूसरा ऑप्शन बोलता है डेटा एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन। तो जो भी डेटा है, इंफॉर्मेशन है जो हमने कलेक्ट किया है उसको हम लोग एनालाइज करेंगे एंड देन उसको इंटरप्रेट करेंगे, यानी कि उसकी व्याख्या और विश्लेषण करेंगे। अगला ऑप्शन है reporting of research result and their implications, यानी कि रिसर्च में हमने डेटा कलेक्ट किया, ठीक है, उसका जो भी होगा रिजल्ट उसकी हम लोग क्या करेंगे, एक प्रॉपर रिपोर्ट जनरेट करेंगे, ठीक है, एंड उसकी जो भी इम्प्लीकेशंस होंगी उनको भी रिपोर्ट में हम ऐड करेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन बोलता है citing a theory in support of the one's thesis, यानी कि जो कोई पर्सन है जिसने ऑलरेडी थीसिस बनाई हुई है, ठीक है, उसके लिए हम क्या करेंगे, थियोरी का सपोर्ट लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि लीस्ट वनरेबल पूछा गया है, ठीक है, तो इसका मतलब होता है एक तरह से हम बोलेंगे हेल्पलेस ऑप्शन कौन सा है, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो कि जो रिसर्च की रिपोर्ट जनरेट करना, ठीक है, रिजल्ट आ जाता है, उसकी जो रिपोर्ट जनरेट करना एंड उसको इम्प्लीकेट करना, that is the least vulnerable type, ठीक है। So option number three is the right answer. Question number two आता है हमारे पास कि identify the unethical practice of a researcher from the following. तो अनएथिकल यानी कि अनैतिक, ठीक है, यानी कि वो रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो नहीं कर रहे हैं। तो पहला इसमें पॉइंट है अवॉइडिंग प्लेगरिज्म। सो प्लेगरिज्म क्या होता है ये आप लोगों को पता होना चाहिए। प्लेगरिज्म होता है एक तरह से कॉपी करना, ठीक है। मान लीजिए कि किसी कंटेंट को हम लोग एज इट इज़ कहीं से उठा करके कहीं पे कॉपी कर देते हैं, तो उसमें हम लोग प्लेगरिज्म ऐड कर रहे हैं, ठीक है। तो दूसरा है अवॉइडिंग मैनिपुलेशन, यानी कि जो उसकी हेर फेर होती है उन चीज़ों से बचना। तीसरा है अवॉइडिंग डुप्लीकेशन, ठीक है। डुप्लीकेशन, डुप्लीकेट चीज़ों का आप लोगों को मतलब पता है कि एक ही चीज़ को अगर हम लोग बार बार लिखते हैं, ये सोच के कि जो हमारी रिसर्च की थीसिस हैं, जो हमारे नोट्स हैं, उसमें हम लोग पेजेस बढ़ाएंगे, तो ये चीज़ यूज़ होती है, ठीक है। तो इसमें बोला गया है कि हम उसको अवॉइड करेंगे। नेक्स्ट बोलता है अवॉइडिंग रिलायबल इंफॉर्मेशन, ठीक है, यानी कि जो विश्वसनीय जानकारी होती है उसको हमें अवॉइड करना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, कि जितनी भी रिलायबल इंफॉर्मेशन होती है उसको ही अगर हम लोग अवॉइड कर देंगे तो वो अनएथिकल ही होगा। हमेशा स्टूडेंट्स यहाँ पे क्यों कंफ्यूज होते हैं, वो अनएथिकल की जगह एथिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ों को देखते हैं एंड वो क्वेश्चन गलत कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत ईजी क्वेश्चन है कि प्लेगरिज्म जो है उसको हमें अवॉइड करना चाहिए। यहाँ पे बोला है कि नहीं करेंगे, हमें करना चाहिए, ठीक है। मैनिपुलेशन को भी अवॉइड करना चाहिए एंड डुप्लीकेशन को भी अवॉइड करना चाहिए एंड जो भी रिलायबल यानी कि ज़रूरी इंफॉर्मेशन है रिसर्च से रिलेटेड, हमेशा हमें उसी को ऐड करना चाहिए, ठीक है। तो एक बात मैं और बताना चाहती हूँ, जो रिसर्च एथिक्स होते हैं ना, ये एग्जैक्टली होते क्या हैं, तो ये कुछ गाइडलाइंस होती हैं, ठीक है, जिससे कि हम लोग रिसर्च को रिस्पॉन्सिबली कंडक्ट कर सकते हैं, ठीक है। एंड इसमें कुछ एथिकल प्रिंसिपल्स होते हैं सोशल सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज से रिलेटेड। अब हम लोग सो, कोई रिसर्च कर रहे हैं तो वो एक सोशल एक्टिविटी है, ठीक है, बहुत सारे लोग उस पर डिपेंडेंट हो सकते हैं, ठीक है। तो ethics always help us to identify right और रॉन्ग, डिफ्रेंशिएट गुड और बैड, तो इसीलिए नैतिकताएं जो है वो यूज की जाती हैं, ठीक है।
Next question is the scope of violating research ethics is considered to be relevant in respect of which of the following stages of research study. ठीक है, तो रिसर्च स्टडी के स्टेजेस अगर आप लोगों को पता है तो ये क्वेश्चन आप लोग एक सेकंड में सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे बोला गया है कि वायलेटिंग रिसर्च एथिक्स को हम जो है किस तरह से जो है वायलेट करेंगे। ठीक है, relevant in respect of which of the following stages. तो पहला है यहाँ पे फॉर्मुलेटिंग रिसर्च हाइपोथेसिस। हाइपोथेसिस का मतलब मैंने आप लोगों को बताया है कि इसका मतलब होता है अनुमान लगाना। ठीक है, सो रिसर्च में अगर हम लोग अनुमान लगाते हैं, उसको फॉर्मुलेट करते हैं and setting up a null hypothesis for testing it. ठीक है, एंड उसके बाद नल हाइपोथेसिस को हम इसके टेस्टिंग के लिए यूज करेंगे। नेक्स्ट आता है defining and delimiting the scope of the research study. ठीक है, सो रिसर्च जो कंप्लीट प्रोसेस है, ठीक है, उसमें जितनी भी चीज़ें होती हैं उसको हम डिफाइन करेंगे एंड डेलिमिनेट करेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन है analysis and interpreting research data. So जो भी डेटा है, जो भी इंफॉर्मेशन हमने कलेक्ट की है फील्ड में जा करके या गूगल के थ्रू या जैसे भी, ठीक है, उसको एनालाइज करना एंड उसको इंटरप्रेट करना। Next is it defining in defining a research population and method of sampling. ठीक है, next is reporting the research findings and using the same as a basis of policy formulation. ठीक है, सो रिसर्च में हमने जो कुछ भी चीज़ें कलेक्ट की हैं, जो कुछ भी हमारी फाइंडिंग्स है, उसकी रिपोर्ट जनरेट करना, ठीक है, एंड उसको क्या करना, उसको एक पॉलिसी फॉर्मुलेशन के बेसिस के रूप में यूज करना। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें ऑप्शन नंबर थ्री में, ठीक है, पहले तो ऑप्शन नंबर ए है हमारा जो कि सेलेक्ट नहीं होगा। ठीक है, क्योंकि रिसर्च हाइपोथेसिस अगर हम जनरेट करते हैं एंड उसके बाद नल हाइपोथेसिस को हम यहाँ पे सेट कर रहे हैं, तो ये तो कोई लॉजिक ही नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट है defining and delimiting the scope of the research study. ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो option number D and E, that is option number four is the right answer. तो ये क्यों है राइट आंसर? क्योंकि इसमें हम लोग रिसर्च पॉपुलेशन को, ठीक है, रिसर्च पॉपुलेशन को डिफाइन कर रहे हैं एंड जो भी मेथड ऑफ सैम्पलिंग है, यानी कि सैम्पलिंग का मतलब है कि कहाँ से हमने डेटा को कलेक्ट किया। ठीक है, हम लोगों ने फील्ड में जाकर काम किया है या फिर हमने ऑनलाइन ही डेटा कलेक्ट किया है, ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट है। ठीक है, एंड जो रिसर्च की हमारी फाइंडिंग्स है, जो भी हमने अभी तक काम किया है, उसके प्रॉपर रिपोर्ट बनाना, ठीक है, एंड पॉलिसी फॉर्मुलेशन के बेसिस को ध्यान में रखते हुए काम करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following statements is true in the case of a test prepared by you as a teacher? ठीक है, तो अगर आप टीचर हैं, ठीक है, तो आपने एक टेस्ट प्रिपेयर किया, तो इनमें से कौन सी स्टेटमेंट उसके रिगार्डिंग ट्रू है? एक टेस्ट जो है वो रिलायबल है अगर वो ऑब्जेक्टिव है।
If a test is reliable it is objective, ठीक है। तो यहाँ पे यही बोला गया है कि अगर कोई टेस्ट रिलायबल है तो वो ऑब्जेक्टिव होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन जो होते हैं। If a test is valid it is a reliable also, it is reliable also, ठीक है। नेक्स्ट है if a test is reliable तो ही उसको वैलिड वैलिड बोला जाएगा। नेक्स्ट है अगर एक टेस्ट वैलिड भी है, एक टेस्ट रिलायबल भी है, ठीक है, तो ही उसको जो है हम यूजेबल बोलेंगे। यानी कि वैलिडिटी और रिलायबिलिटी दोनों चीज़ें होंगी, ठीक है, तभी क्या होगा, तभी उसको हम पर्टिकुलर टेस्ट को जो है वो यूज़ कर सकते हैं। तो ये थोड़ा सा मतलब वैसे तो इजी क्वेश्चन है बट स्टूडेंट्स इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। तो सबसे पहले आपको मीनिंग पता होनी चाहिए रिलायबिलिटी के, वैलिडिटी के, ठीक है। तो वैलिडिटी क्या होती है, एक टेस्ट को तब वैलिड माना जाता है, ठीक है, कि जब वो मेजर करता है कि क्या-क्या बेसिस पे हम लोगों ने उस टेस्ट को जनरेट किया है। For example, a test design to measure personality must measure the personality and not some other traits. जैसे अगर किसी पर्सन की मान लीजिए कि हम लोग मेंटल एबिलिटी को चेक करने के लिए टेस्ट बना रहे हैं तो उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस होने चाहिए, एक्स्ट्रा उसमें कुछ भी नहीं होना चाहिए। इस तरह की चीज़ों को बोलते हैं वैलिडिटी, ठीक है। तो जो भी टेस्ट होता है अगर वैलिड, ठीक है, तो उसको रिलायबल भी बोला जाता है। नेक्स्ट आता है रिलायबिलिटी क्या होता है, ठीक है। सो रिलायबिलिटी का मतलब होता है कंसिस्टेंसी, ठीक है, यानी कि, कि हम किस लेवल पे किसी पर्टिकुलर पर्सन को मेजर कर रहे हैं, ठीक है। It means the consistency with which a test yield the same result over the time in measuring whatever they do measure, ठीक है। यानी कि अभी जो मैं क्वेश्चंस आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, मान लीजिए कि आगे आने वाले चार साल के बाद भी ये वीडियोस लोग पसंद कर रहे हैं, इसका मतलब है कि जो क्वेश्चंस है वो रिलायबल है, वो सिर्फ अभी के लिए ही यूजफुल नहीं है, वो आगे आने वाले टाइम पे भी यूज होंगे, ठीक है। सो एक टेस्ट को रिलायबल बोला जाता है without being valid. So next आते ही है ऑब्जेक्टिविटी, ठीक है। सो अगर हम लोग किसी पर्सन के स्कोर को, इनके ओपिनियन को, ठीक है, या फिर बायस बायस जजमेंट जो होती है उसको एलिमिनेट करते हैं तो उसको ऑब्जेक्टिविटी बोला जाता है, ठीक है। यूजेबिलिटी होता है कि जो एक एक ही पर्टिकुलर चीज़ अगर बार बार यूज होती है, ठीक है। तो ये थी फोर बेसिक टर्म्स। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारे पास ऑप्शन नंबर टू। तो अगर एक टेस्ट वैलिड है तो ही उसको रिलायबल हम बोलेंगे। Next question is plagiarism in research is, ये मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ प्लेगरिज्म का मतलब क्या होता है, ठीक है, किसी चीज़ को कॉपी करना। अब मान लीजिए कि ये क्वेश्चन है, मैंने एज इट इज गूगल से कॉपी किया, तो मुझ पे केस भी हो सकता है प्लेगरिज्म का कि मैंने कॉपी की है इन चीज़ों को, ठीक है। सो, पहला ऑप्शन है creative use of previous data. अगर हम किसी पहले के डेटा को, पुराने डेटा को यूज़ करते हैं, ठीक है, तो क्या होगा, वो उसका एक क्रिएटिव यूज़ होगा।
सॉरी, यहाँ पे बोला गया है कि किसी प्रीवियस डेटा का क्रिएटिव यूज, यानी कि उसी में थोड़े बहुत चेंजेस करके अगर हम उसको यूज करते हैं तो क्या उसको प्लेगरिज्म बोला जाएगा। नेक्स्ट है copying essential information and making use of it, ठीक है, जो भी एसेंशियल इन्फॉर्मेशन है, जैसे मान लीजिए मुझे अभी MCQs की ज़रूरत थी तो मैंने इसको कॉपी कर लिया एंड इसको यूज़ भी कर रही हूँ, तो क्या इसको प्लेगरिज्म बोलेंगे। नेक्स्ट है quoting someone and citing him और हर, ठीक है, यानी कि किसी पर्टिकुलर पर्सन को यहाँ पे हम कोट करेंगे, उसका नाम यूज़ करेंगे, उसकी स्टेटमेंट्स यूज़ करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है referring to previous data and working over it with new objective, यानी कि पुराना ही डेटा हम यूज़ कर रहे हैं, किसी पुरानी रिसर्च का डेटा हम यूज़ कर रहे हैं, लेकिन हमारा ऑब्जेक्टिव जो है वो नया है, ठीक है, कुछ फ्रेश थीम हम लोग लेकर चले हैं लेकिन डेटा पुराना ही है, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा हमारे पास option number one, sorry option number two, that is किसी की एसेंशियल इंफॉर्मेशन को कॉपी करना एंड उसको यूज करना, ठीक है। सो प्लेगरिज्म क्या होता है? प्लेगरिज्म एक मॉरल होता है, ठीक है, इसको हम बोलते हैं moral, ethical and legal issue. तो इसी वजह से मैंने आप लोगों को बताया कि अगर प्लेगरिज्म होगा आप लोगों के रिसर्च पेपर में तो आप लोगों पे केस भी कर सकता है कोई पर्सन, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। Next question is, a researcher uses data of an earlier research paper and published a new research paper. So this is called, ठीक है, तो क्वेश्चन वही है, फिफ्थ क्वेश्चन की तरह ही है, बस इसमें थोड़ी सी स्टेटमेंट को कॉम्प्लिकेट किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे ये बोला गया है कि अगर हम किसी पुराने रिसर्च पेपर से उसके डेटा को यूज करते हैं, ठीक है, एंड अपने पेपर में उसको ऐड कर देते हैं, पब्लिश कर देते हैं, तो वो क्या होगा, एथिकल है, अनएथिकल है, परमिसिबल है या प्रॉपर है, यानी कि ठीक काम है, ठीक है। तो इसका डायरेक्ट आंसर आप लोग बता सकते हो कि ये एक अनएथिकल हो सकता है, ये अनएथिक चीज है, ठीक है। Next question is, in which of the following there is considerable scope for violation of research ethics. तो अगेन यहाँ पे रिसर्च की जो नैतिकता है उनको वायलेट करने से रिलेटेड चीजें हैं। तो यहाँ पे पहला है proper formulation, data interpretation, hypothesis making, reporting of research result using research tools prepared by others, ठीक है। तो किस बेसिस पे, ठीक है, हम बोल सकते हैं कि जो रिसर्च एथिक्स है उसको हम वायलेट कर रहे हैं, ठीक है। तो पहला तो यहाँ पे ये है कि अगर हम लोग डेटा को इंटरप्रेट कर रहे हैं तो वो एक रिसर्च वायलेशन का ही पार्ट है, ठीक है। दूसरा हो सकता है कि reporting of research result. Next है using research tools prepared by others, ठीक है, यानी कि किसी और ने रिसर्च टूल्स जनरेट किए थे, बनाए थे, यूज हम उनको कर रहे हैं, ठीक है। तो राइट आंसर है option number three, that is B, D and E.
Next question is assertion and reason. ठीक है, तो इसका लॉजिक मैं बता चुकी हूँ कि रीजन से पहले आप लोग बिकॉज ऐड कर दो, इजीली क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। ठीक है, तो असर्शन में बोला गया है कि research ethics and its observance are necessary for the interest of credibility and quality of research. यानी कि जो रिसर्च एथिक्स है, ठीक है, एंड इसकी जो ऑब्जर्वेंस है, ठीक है, यानी कि उसका जो अनुसंधान का जो पालन है, ठीक है, ये बहुत ज़रूरी होते हैं। क्यों ज़रूरी होते हैं? For the interest of credibility and research की क्वालिटी को एनहांस करने के लिए। क्योंकि रीजन दिया गया है, the policy making bodies have to be accountable for pursuing research with an eye on promoting excellence. ठीक है, यानी कि जो पॉलिसी मेकिंग बॉडीज होती हैं, जो पॉलिसीज बनाती हैं रिसर्च से रिलेटेड, ठीक है, ये क्या करते हैं, ये करते हैं accountable for pursuing research with an eye on promoting excellence. यानी कि इनका मेन फोकस जो है वो एक्सेलेंस को प्रमोट करने में होता है। ठीक है, उनको जवाबदा जवाबदाही करनी होती है वहां पे। तो यहाँ पे क्या बोला गया है कि both A and R are true and जो आर है वो ए की करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। यहाँ पे बोला गया है कि ए और आर दोनों ट्रू हैं बट आर जो है इसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। A is true, R is false, A is false, R is true. ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग इजीली देख सकते हो कि जो स्टेटमेंट फर्स्ट है कि इसमें जो भी रिसर्च एथिक्स होते हैं ना, इसमें इंटरेस्ट ऑफ क्रेडिबिलिटी और रिसर्च की क्वालिटी पे फोकस करना बहुत ज़रूरी होता है, इसीलिए इनको डेवलप किया गया है। तो ए जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फोर एलिमिनेट हो जाएगा। रीज़न क्या है कि पॉलिसी मेकिंग बॉडीज जो होती है, जो भी लोग पॉलिसीज बनाते हैं, ये रूल्स रेगुलेशंस को बनाते हैं, उनको एक्सेलेंस पे जो है हमेशा ध्यान रखना पड़ता है। ठीक है, उसको प्रमोट करने पे हमेशा फोकस करना पड़ता है, इसीलिए ये रिसर्च एथिक्स जो है वो डिज़ाइन किए गए हैं। तो राइट राइट आंसर होगा हमारे पास option number one, that is A जो है करेक्ट है, आर भी करेक्ट है and R is the right explanation of assertion. Next question is which of the following not support practice of ethics in research. ठीक है, सो यहाँ पे नॉट पे फोकस करना है, मैक्सिमम स्टूडेंट्स इस पे फोकस नहीं करते एंड क्वेश्चन जो है वो गलत हो जाता है। ठीक है, सो क्या है ये, not support practice in ethics in research. तो पहला ऑप्शन है restricting access to participants identification, यानी कि जितने भी पार्टिसिपेंट्स होते हैं, जो भी रिसर्च में पार्टिसिपेट ले रहे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उनकी आइडेंटिफिकेशन के थ्रू उनको हम लोग एक्सेस नहीं देंगे, रिस्ट्रिक्ट कर देंगे एक्सेस को। नेक्स्ट है रिवीलिंग इंफॉर्मेशन और participant only with written consent. ठीक है, लेकिन क्या बोले बोला है यहाँ पे कि रिटन कंसेंट, यानी कि सिर्फ लिखित में ही उनको हम लोग क्या करेंगे, इंफॉर्मेशन रिवील करेंगे। Next is disclosing the data subsets, यानी कि जो भी डेटा के सबसेट होते हैं उसको उसका खुलासा कर देना, सबको वो चीज़ें बता देना। नेक्स्ट आता है हमारे पास restricting access to data instruments where the participant is identified. ठीक है, यानी कि जितने भी हमारे पास डेटा इंस्ट्रूमेंट्स है, डेटा के उपकरण है, टूल्स भी यहाँ पे हो सकता है, ठीक है, डेटा के टूल्स जो भी हैं, ठीक है, उनको क्या करना, उनके एक्सेस को रिस्ट्रिक्ट कर देना जहां पे भी पार्टिसिपेंट की आइडेंटिटी यूज होगी। ठीक है, तो ये भी बहुत डायरेक्ट क्वेश्चन है कि जो भी हमारे डेटा के सबसेट्स होते हैं, ठीक है, उसको डिस्क्लोज करना, इसको हम लोग रिसर्च एथिक्स में ऐड नहीं करते हैं। ठीक है, तो राइट आंसर होगा option number 3। Next question is using someone else research without due acknowledgement is called as, यानी कि किसी की नॉलेज के बिना, अब जैसे मान लीजिए कि आप लोगों ने कोई पोएम लिखी है, ठीक है, आप लोगों की परमिशन के बिना मैं उस पोएम को कहीं पब्लिक प्लेस में सुना रही हूँ या फिर मैंने एक बुक में पब्लिश कर दिया उसको अपना नाम लेकर के, ठीक है, तो ये सब चीज़ें आती हैं किसके under, copyright, plagiarism, publication and patent. ठीक है, तो ये सब चीज़ें आती हैं रिसर्च के केस में किसके अंदर, प्लेगरिज्म के अंदर। कॉपीराइट भी वही होता है कि अगर हम किसी की चीज़ को यूज़ करते हैं विदाउट उनकी परमिशन तो कॉपीराइट का भी चार्ज हम लोगों पे लग सकता है, लेकिन रिसर्च में हम लोग जनरली यूज़ करते हैं प्लेगरिज्म टर्म को। ठीक है, सो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 2। सो ये थे हमारे आज के 10 क्वेश्चंस। आप लोग कमेंट सेक्शन पे मुझे बता सकते हो कि आपने 10 में से कितना स्कोर किया है। एंड इसके अलावा अगर आप लोगों को कोई भी क्वेरी है किसी भी क्वेश्चन में तो आप लोग कमेंट करके हमें बता सकते हो।
Paper 1 के साथ साथ पेपर 2 preparation पर भी फोकस कीजिएगा। एग्जाम ओरिएंटेड वे में कंप्लीट स्टडी मटेरियल हम आपके लिए लेकर आए हैं जिसमें आपको Full Syllabus नोट्स और एमसीक्यूज मिलेंगे। इसमें आपको previous year questions, most repeated questions और एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हम देते हैं जिसमें से एज इट इज क्वेश्चंस हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये स्टडी मटेरियल ना सिर्फ एग्जाम क्वालिफाई करने में आपको मदद करता है बल्कि इसके बाद इंटरव्यू को क्वालिफाई करने में भी आपको बहुत हेल्प करेगा। सो सब्जेक्ट्स की लिस्ट आपके सामने है, इसमें से अपना पेपर 2 सब्जेक्ट सेलेक्ट कीजिए एंड गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आप इसको आज ही ज्वाइन कर सकते हो। इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस देनी है 1280 रुपये। एंड मैं आपको श्योरिटी देती हूँ कि जब तक एग्जाम क्लियर नहीं हो जाता, इंटरव्यू क्लियर नहीं हो जाता, तब तक आप इसका बेनिफिट उठा सकते हो। So thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.